हेलो दोस्तों, अगर आप भी यूट्यूब पर मोटो ब्लॉगिंग की वीडियो देखना पसंद करते हैं तो आप मशहूर moto blogger H S B official यानी हरप्रीत पाजी और the U K zero seven rider यानी अनुराग भाई को तो जानते ही होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इन दोनों मोटो ब्लॉगर्स के कार कलेक्शन, बाइक कलेक्शन और यूट्यूब इनकम के बारे में। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। सबसे पहले हम बात करते हैं इन दोनों के बाइक कलेक्शन के बारे में। हरप्रीत पाजी के बाइक कलेक्शन में नंबर वन पर आती है Royal Enfield Bullet three fifty और इस बाइक की इंडिया में कीमत one lakh eighty thousand rupees के करीब है। Number two Kawasaki Z nine hundred और इस बाइक की इंडिया में कीमत टेन लाख रुपीस के करीब है। नंबर थ्री सुजुकी हायाबुसा जिसकी इंडिया में कीमत सेवनटीन लाख रुपीस के करीब है। Number four B M W S thousand R R और इस बाइक की इंडिया में कीमत ट्वेंटी फोर लाख रुपीस के करीब है। Number five Kawasaki Z thousand और इस बाइक को इन्होंने हाल ही में परचेस किया है जिसकी इंडिया में कीमत एटीन लाख रुपीस के करीब है। चलिए अब बात करते हैं the U K zero seven rider के बाइक कलेक्शन के बारे में। अनुराग भाई के बाइक कलेक्शन में नंबर वन पर आती है K T M R C two hundred और इस बाइक की इंडिया में कीमत two lakh forty thousand rupees के करीब है। Number two Kawasaki Ninja Z X ten R और इस बाइक की इंडिया में कीमत सेवनटीन लाख रुपीस के करीब है। Number three B M W G S three hundred ten और इस बाइक की इंडिया में कीमत three lakh ten thousand rupees के करीब है। चलिए अब बात करते हैं अनुराग भाई और एच एस बी ऑफिशियल के कार कलेक्शन के बारे में। अनुराग भाई के कार कलेक्शन में किया सोनेट कार आती है और इस कार की इंडिया में कीमत फोर्टीन लाख रुपीस के करीब है। हरप्रीत पाजी के कार कलेक्शन में Mercedes Benz C L A two hundred C D I car आती है और इस कार की इंडिया में कीमत फोर्टी टू लाख रुपीस के करीब है। अब बात करते हैं एच एस बी ऑफिशियल और the U K zero seven rider के यूट्यूब इनकम के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं हरप्रीत पाजी के यूट्यूब इनकम के बारे में। जैसा कि आपको पता है, इनके यूट्यूब चैनल पर वन मिलियन से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं और इनके वीडियोस में लाखों में व्यूज़ आते हैं। उस हिसाब से इनके इनकम रिपोर्ट के मुताबिक इनकी मंथली इनकम दो से तीन लाख रुपए हो जाती है।
अब बात करते हैं the U K zero seven rider के यूट्यूब इनकम के बारे में। जैसा कि आपको पता है, इनके यूट्यूब चैनल पर वन पॉइंट एट मिलियन से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। उस हिसाब से इनके इनकम रिपोर्ट के मुताबिक इनकी मंथली इनकम तीन से चार लाख रुपए हो जाती है। इसके अलावा ये दोनों मोटो ब्लॉगर्स ब्रांड प्रमोशन और स्पॉन्सरशिप से भी अच्छी खासी अर्निंग कर लेते हैं। दोस्तों, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि इन दोनों मोटो ब्लॉगर्स में से आपका फेवरेट मोटो ब्लॉगर कौन है।